भारती ग्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने हाली में सेंट्रल कॉंट्रेक्ट का इलान किया है। श्रेयसायर और इशान किशन को कॉंट्रेक्ट में शामिल नहीं किया गया है। ये दोनों ही प्लेयर्स बिसी सी आई के सालाना कॉंट्रेक्ट से बाहर कर दिये गए है। टीम इंडिया के पूरो हेड कोच रवी शास्त्री ने इन दोनों प्लेयर्स का होसला बढ़ाया है रवी शास्त्री ने इशान किशन और श्यस अयर को अच्छी वापसी करने की सलाह दी है दरसल रवी शास्त्री ने X पर एक post शेयर की है इसमें उन्होंने लिखा क्रिकेट में वापसी आपके जजबे को दिखाती है श्रेय सईयर और इशान किशन आप होसला रखिए आप चुनोतियों का सामना कीजे और मजबूत होकर वापसी कीजे आपकी उपलब्धियां बहुत कुछ बयां करती है शास्री ने एक अन्य पोस्ट में BCCI की तारीफ भी की है शास्री ने फास्ट बॉलर्स को कॉंट्रैक्ट में प्राथमिक्ता देने के लिए जैशाह और BCCI की तारीफ की है वाई शास्री ने अपने इसी पोस्ट में आगे लिखा कि BCCI द्वारा टेस्ट क्रिकेट और घरेलू क्रिकेट पर जोर देना एक पावरफुल मैसेज है जो हमारे सबसे पसंदीदा खेल के आगे आने वाले वक्त के लिए एक बहतर दिशा ताय करेगा बताते चले कि ये मुद्धा पिछले काफी समय से चर्चा में है कि कई खिलाडी घरेलू क्रिकेट और टेस्ट क्रिकेट को प्राथमिकता नहीं दे रहे हैं इस पर VCCI ने पहले भी बोल दिया था कि अगर कोई खिलाडी टेस्ट क्रिकेट और घरिलू क्रिकेट को नहीं खेलेगा तो उनके उपर एक्षन लिया जा सकता है। अब रवी शास्त्री के इशान किशन और शेयस अईयर के उपर इस स्टेटमेंट को लेकर आपका क्या मानना है।